तो अभी ये जो देख रहे हैं आप लोग सर्कल के अंदर, इसको हम बोलते हैं बैंड सेल। अभी बैंड सेल होता क्या है? तो दोस्तों यह एक इमेच्योर फॉर्म में neutrophils होता है जो कि पूरी तरह से बना नहीं होता है और पूरी बनने से पहले ये हमारे बोन मैरो से प्रोड्यूस हो जाता है। तो क्यों इतनी जल्दी ये प्रोड्यूस होता है? तो अक्सर देखना आप, जब किसी व्यक्ति को अगर इन्फेक्शन हो जाता है या ज़्यादा इन्फेक्शन होता है तो उस कंडीशन में इन्फेक्शन की वजह से या इन्फेक्शन से फाइट करने के लिए जो हमारा बोन मैरो होता है वो इमेच्योर फॉर्म में जो न्यूट्रोफिल होता है उसको प्रोड्यूस करता है। तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें ठीक तरीके से न्यूक्लियस नहीं बना होता है अभी, इसलिए इसको हम इमेच्योर neutrophils बोलते हैं। और इसको Band cells क्यों बोलते हैं, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बहुत विस्तार से बताने वाला हूँ कि इस न्यूट्रोफिल को हम बैंड सेल आखिर में क्यों बोलते हैं, क्या ऐसा रीज़न है जिसकी वजह से इसको हम बैंड सेल बोलते हैं। इस वीडियो के अंदर सिर्फ आप ये देखिए कि इस तरह से अगर कोई सेल्स दिखता है तो वह न्यूट्रोफिल का immature cells होता है, जिसको हम Band cells बोलते हैं, जो कि बैंड फॉर्म इमेच्योर फॉर्म में होता है। तो अक्सर पैथोलॉजिस्ट के पास आप देखते होंगे या रिपोर्ट में कि Band cells दिखा रहा है आपके रिपोर्ट में, तो यही होता है कि वो इन्फेक्शन को इंडिकेट करता है कि आपको इन्फेक्शन हुआ है, जिसकी वजह से बैंड सेल आपके ब्लड में दिख रहे हैं।